हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे fruit custard, वो भी घर पर रखे सामान से इसे बनाकर रेडी करेंगे। तो ये देखिए, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। तो आपको बाहर से कस्टर्ड पाउडर लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, एक जार ले लेंगे, उसमें डालेंगे वन फोर्थ कप चीनी। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। जो दूध का पाउडर होता है ना, वही हमें इसमें यूज़ करना है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो ये देखिए, कॉर्नफ्लोर को भी हमने डाल दिया है। अब इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे वैनिला एसेंस वन फोर्थ छोटी वाली चम्मच। अब देखिए, कलर के लिए दो ड्रॉप येलो कलर डालेंगे। तो चलिए, सब कुछ डाल दिया है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो हमें रुक रुक के ग्राइंड करना है, आपको कंटिन्यू नहीं करना, बस थोड़ा सा इसे मिक्स करना है। तो ये देखिए, अच्छे से मिक्स हो गई सारी चीज़ें जो भी डाली थी। तो हमारा पाउडर बनकर रेडी है। तो चलिए, कढ़ाई हमने ले ली है और गैस ऑन कर दिया है। अब इसमें डालेंगे दो कप दूध। तो आप दूध कोई सा भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो। दो बड़े चम्मच इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी इसलिए डाला है हमने कि ताकि जो साइड में मलाई वगैरह जम जाती है ना, वैसा ना हो और नीचे तले में चिपकेगा भी नहीं। तो बहुत अच्छे से देखिए, हमने थोड़ा सा मिक्स कर दिया है इसको। और इसमें देखिए उबाल आ चुका है। इसको थोड़ा सा हमें कुक करना है, बस एक थोड़ा सा उबाल आ जाना चाहिए दूध में। अब चलिए, जब तक थोड़ा सा कुक हो रहा है हमारा दूध, तो इसमें हम पाउडर को रेडी कर लेते हैं। ये ले लिया है तीन बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लेंगे हम। तो अब इसमें हम डालेंगे, इसको हम दूध से मिक्स करेंगे। तो बस इसे मिक्स करना है, ज़्यादा दूध नहीं ऐड करना। तो ये देखिए, ठंडे दूध में हमें इसे मिक्स करना है। अगर हम गरम गरम दूध में डालेंगे तो क्या होगा, उसमें लम्स वगैरह आ जाते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छे से बन गया है हमारा ये। तो अब हम इसे दूध में डालेंगे। तो ये देखिए, धीरे धीरे करके डालना है हमें, ताकि इसमें लम्स वगैरह ना आए और हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। ये देखिए, तो ये धीरे धीरे जैसे जैसे गर्म होता है तो ये गाढ़ा होने लगता है। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो ये देखिए, धीरे धीरे ये गाढ़ा हो गया है। बस इसे कंटिन्यू चलाते रहना, आपको छोड़ना नहीं है। और ये देखिए, चलिए इसे चेक करते हैं। आपको मतलब कैसे पता चला कि ये परफेक्ट बन चुका है। ये देखिए, बिल्कुल लाइन आ रही है ना, ये फैल नहीं रहा है, मतलब ये परफेक्ट है। अब आपको गैस बंद कर देनी है, कस्टर्ड हमारा बन चुका है। तो चलिए, इसको मैंने बहुत अच्छे से ठंडा कर लिया था। तो बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। ठंडा करने के बाद ही हमें इसमें फ्रूट्स ऐड करने हैं। तो मैंने ये वन फोर्थ कप मेजर से सारे फ्रूट्स ले लिए थे। तो चलिए फ्रूट्स को अब हम डाल देंगे। तो आप कोई भी फ्रूट्स जो आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से हम सारे फ्रूट्स को डाल देंगे। और जब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए ना, तभी हमें फ्रूट्स डालने हैं इसमें। गरम गरम में आपको फ्रूट्स बिल्कुल भी नहीं डालने और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारे फ्रूट्स अच्छे से मिक्स हो जाएं कस्टर्ड में। तो ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा सा कस्टर्ड हमारा बनकर रेडी हुआ है। और बिल्कुल भी मतलब मार्केट का कस्टर्ड पाउडर हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं करा है, घर की सामान से ही बनकर रेडी हो गया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप इसे बच्चों को दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। तो ये देखिए, मैंने इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और इसको फ्रिज में थोड़ी देर के लिए और सेट कर लिया था। तो आप इसे ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।